चैने सोबरकिंग आईपियल 2020 की वैली टीम है जिसने अपना कैम पे सीजन के लिए लगाया है एमेजोनी और कुछ खिलाडियों ने ट्रैक्टिस शुरू कर दी है लेकिन उनके बिस्पूट अकबले बाद शुरेश रहना भी भी टीम से नहीं चुड़े है शुरेश रहना के लिए चैने सोबरकिंग के सीई ओ काशी विश्वनातन का कहना है कि आईपियल में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले शुरेश रहना 21 तारिक से कैम्प में जुड़ जाएंगे बता देगी चैने सुपरकिंग आईपियल सीजन 14 के अभ्यान के शुरुबा दिल्ली कैपिटल्स के खिलाब करने वाली है पिछली बार दिल्ली कैपिटल्स ने दोनों मकावलों में चैने को हराय था पता जा रहा है कि रहना नीजी कारणों से टीम से अभी नहीं जुड़े हैं लेकिन उन्होंने इसके लिए टीम से परमीशन ले ली है काशी विश्वनाथन का कहना है कि खिलाडी अलग-अलग वक्त पर कैम्प से चुड़ रहे है और सुरेश रहना 21 मार्च को कैम्प में शामिल होंगे रिपोर्ट्स के अनुसार काशी विश्वनाथन का कहना है कि हर खिलाडी के हर फैसले का सबमान करने की जरुवत है एवाजोनी के साथ काफी सारे युवा खिलाडी प्रैक्टिस कर रहे है रविंदर चड़े जा इस वक्त रिहाब में है और वो भी कुछ वक्त बार टीम से चुड़ जाएंगे जबकि बिदेशी खिलाडी भी 18 मार्च चैन नहीं आ जाएंगे सुरेश रैना ने पिछले साल आईपियन नहीं केला था और वो यू एई से वापस अपने घर लौटाए थे तीन बार की इंडियन प्रीमे लीग चैंपियन चैने सुपर किंग के लिए पिछले साल अच्छा नहीं था लेकिन इस बार उनकी निगाहें ट्रॉफी चीतने पर होगी खेर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स पर मिंचन करना ना भूले LD Newsroom की रिपो